इस तज़रुपे में आप फूक मारेंगे तो आपकी सीडी हवर क्राप्ट की तरह हवा में तेरेल। इसके लिए एक पुरानी सीडी गून बोतल का डकन थोड़ा सा प्लास्टिक का पाइप दरकाल होगा। सबसे पहले डकन में एक सुराग बनाएं और इसके बाद में एक मीटर पाइप के एक सीरे को इसमें कस के दाखिल करें। इसमें कोई लीकेज ना हो। ये पाइप लचकदार होगा। फिर एक सीडी ले और इसकी पिछली तरफ दर्मियान में थोड़ा सा रबर का गोन लगाएं फेवी बॉन लगाएं। इसे कुछ देर के लिए सुखने दें और इसके बाद में इस पर ढखकन को चस्पा कर दें। कुछ देर इंतजार करें जिसके ढखकन अच्छी तरह से सीडी के साथ चस्पा हो जाएं। ये उपरी हिस्सा है और ये निचली हिस्सा है अब सीडी को एक चिकने फर्ष पर रख कर फूंके आपको ताज़ुब होगा कि आपकी सीडी दाए से बाए इधर से उदर इस तरह डोलती है जैसे के कोई हवर क्राफ्ट हो आपकी सीडी दरसल हवा के एक कुशन पर तैरती है जो एक हवर क्राफ्ट करता है आप चाहे तो एक सीडी को एक सपाट मेज पर भी रख कर फूंक सकते हो सते चिकनी होने के वज़े से ये सीडी आराम से हवा में तैरती रहती है ये एक बहुत ही अच्छी वर्जिश भी है आपके फेपड़े के लिए अच्छी कसरत होती है एक पुरानी सीडी जैसे हम फेख देते हैं बहुत ही दिल्चस्प लगाता चलने वाला एक हवर क्राफ्ट जैसा खिलोना बन जाता है